हेलो दोस्तों, शाम के समय अगर कुछ कुछ अच्छा चटपटा खाने का मन करे तो हमें बनाना चाहिए आलू पकौड़ा, जो कि बहुत जल्दी बनता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो झटपट भी बनता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमको दो बड़े आलू ले लेना है। मेरा मन बहुत किया शाम को कुछ खाने का कि क्या खाया जाए और क्या जल्दी बनाया जाए, क्योंकि सभी को भूख लगी थी। तो एक ऐसा ही है आलू पकोड़ा, जो कि छोटों को भी अच्छा लगता है और बड़ों को तो कह क्या कहना। तो सबसे पहले हमको दो बड़े बड़े आलू को छिल, छोलनी से छील लेना है और उसको चाकू से ही काटना है। क्या है, चिप्स कटर में बहुत बारीक कटता है तो मज़ा नहीं आता है आलू पकोड़ा। तो हम क्या करेंगे, चाकू से ही इसको एक उसमें काटेंगे तो देखिए कितना अच्छा मोटा कट रहा है। इसका अगर आलू पकौड़ा बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा बनता है। तो मैं तो हमेशा इसी प्रकार से बनाती हूँ, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और अब हम क्या करेंगे, उसको धो कर एक, एक किनारे कर देंगे। और यहाँ पर हम एक कटोरा में बेसन ले रहे हैं। खुला पैकेट का जो जो खुला वाला आता है बेसन, उसी को लीजिएगा। थोड़े दरदरा बोलना चाहिए। उसका आलू पकौड़ा बहुत ही अच्छा बनता है। और हम यहाँ पर एक ऐसा मसाला बनाए हैं जो कि बहुत ही टेस्टी रहता है। जीरा, हरी मिर्च और धनिया पत्ती, अदरक, इन चारों को मिलाकर हम उसका पेस्ट तैयार करें हैं और उसमें मिला रहे हैं हम हल्दी और स्वाद अनुसार नमक। ये बहुत ही टेस्टी लगता है ये मसाला, एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा, मेरे तरीके से बना के देखिएगा। और अब हम इस मिश्रण को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद अब हम इसमें पानी मिलाएंगे और पानी को हमको धीरे धीरे मिलाना है। क्या एकाएक पानी डालने से क्या हो जाता है, घोल पतला हो जाता है, उसमें लम्स भी आ जाते हैं। तो मिलाते जाइए और धीरे धीरे करके पानी डालते जाइए। ऐसा करने से घोल भी अच्छे से मिक्स हो जाता है और और हमको पता चल जाता है कि हमको इसमें पानी ऐड करना है कि नहीं, क्योंकि आलू पकौड़ा है इसलिए घोल को थोड़ा सा अपने को गाढ़ा रखना है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं, मतलब आलू उसमें अच्छे से लपटा जाए, इस प्रकार से हमको रखना है। तो ये घोल तैयार हो चुका है। इसमें मिला रही हूँ मैं कटी वाली हरी धनिया पत्ती और इसको अच्छे से मिलाकर एक तरफ हमको रख देना है। और अब हम क्या करेंगे, एक साइड मैंने तेल रख दिया है गरम होने के लिए और यहाँ पर मैं अजवाइन को क्रश करके डाल रही हूँ। जब भी कोई बेसन का चीज़ बनाओ उसमें अजवाइन ना डालें तो मज़ा नहीं आता है, अजवाइन डलना ही चाहिए। और एक चुटकी खाने का सोडा, इससे आलू पकौड़ा बहुत ही अच्छा बनता है। बहुत ज़्यादा इसमें नहीं डालना है, नहीं तो उसमें क्या होता है, सोडा की वजह से तेल जो ज़्यादा जो है सोखता है, इसलिए हमको सोडा ज़्यादा नहीं डालना है। आलू पकोड़ा बने और हरी मिर्च ना तले ऐसा हो ही नहीं सकता। तो हमको क्या करना है, पाँच छः हरी मिर्च का चीरा लगाकर उसको तेल में तल लेना है। इससे आलू पकौड़े का टेस्ट भी बढ़ जाता है और बहुत अच्छा लगता है। अब हम बनाएंगे आलू पकौड़ा। तो मैं यहाँ पर एक बार चेक करके देख रही हूँ, वैसे तेल तो गर्म हो चुका है क्योंकि अभी हम मिर्ची तले थे। तो अब हम इसमें आलू पकौड़ा को हम क्या करेंगे, आलू को बेसन में मिलाएंगे और एक एक करके हम डालते जाएंगे। एक साथ हमको नहीं डालना है, नहीं तो आपस में चिपक जाते हैं। एक एक करके डालने से आलू पकौड़ा बहुत ही अच्छा बनता है और बनाने में भी आसानी रहता है। देखिए इस प्रकार से हमको आलू को इसमें लपेट लेना है बेसन में और एक एक करके हमको इस प्रकार से डालते जाना है। जैसे वो तल के ऊपर आ जाए दूसरा डाल दीजिए। इसी प्रकार से हमको पूरा कढ़ाई में, कढ़ाई के अनुसार जितना तेल है उसके हिसाब से हमको उसमें आलू पकौड़ा को डाल देना है और उसको हमको अलट पलट के अच्छी तरह से तलना है। क्या है, अच्छे से तलने से ही कुरकुरा रहता है। देखिए शुरू में बहुत झा वो था, अब झाग इसका ख़त्म हो गया है, यानी ये अच्छी तरह से तला गया है। और थोड़ा लाल होने के बाद ही, सुनहरा लाल होने के बाद ही हमको इसको निकालना है। इससे क्या होता है, ये थोड़ा सा अच्छे से करारी कुरकुरे टाइप के कड़े हो जाते हैं, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इसी प्रकार से हमको आलू पकौड़ा को तलना है। और या आलू पकौड़ा शाम के समय तो बहुत ही अच्छा लगता है, ख़ासकर जब भी हम चाय पीने का समय रहता है तो उसमें गर्मा गर्म अगर हमको आलू पकौड़ा मिल जाए तो बहुत ही अच्छा लगता है। यानी शाम जो है बहुत ही अच्छे से <laughs> कट जाती है बोलना चाहिए। तो ये तला चुका है। हमारे यहाँ तो बिल्कुल चाय पीने के लिए तैयार बैठे हैं, सभी लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि कब आलू पकौड़ा आएगा करके। तो ये तला चुका है और उसको मैं तो एक थाली में निकाल रही हूँ। ये देखिए इस प्रकार से हमको तलना है और इसी प्रकार से हमको और जो बचे हुए आलू हैं उसको भी इस, इसी प्रकार से हमको बेसन में लपेट कर तल लेना है।
और आंच को हमको यहाँ पर तेज़ रखना है। डालते वक्त आंच को हमको कम रखना है, लेकिन जैसे ही वो जब डला जाएगा तो आंच को तेज़ करना है, तभी पकौड़े अच्छे बनते हैं। अब मैं यहाँ पे सर्व कर रही हूँ। इसको चाहे चटनी के साथ खाइए, मीठी चटनी के साथ या तीखी। तो यहाँ पर मैं टमाटो सॉस यूज़ कर रही हूँ और हरी मिर्च। ये बहुत ही अच्छा बना है। ये देखिए मैं आपको तोड़कर इसको दिखाऊंगी। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को बहुत ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करिए और जो मेरे चैनल में नए हैं वो
वो सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल को शेयर भी करिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए thank you.